इन दिनों दुनिया पहले से ही एक खतरनाक महामारी Corona, वहीं दूसरी ओर एक और आफत निसर्ग तूफान के रूप में सामने आकर खड़ी हो गई है। वहीं इस दौरान आसमान से एक और आफत धरती पर बरसने को तैयार है। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने एक ऐसे उल्कापिंड की पहचान की है जो बहुत तेजी के साथ धरती के करीब आ रहा है। नासा की रिपोर्ट के मुताबिक आधा किलोमीटर बढ़ा ये उल्कापिंड 5.2 किलोमीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से पृथ्वी की ओर बढ़ रहा है। जिस हिसाब से उल्कापिंड पृथ्वी की ओर बढ़ रहा है, उस हिसाब से ये इस हफ्ते 6 जून तक पृथ्वी की कक्षा के बहुत पास से गुजर सकता है। वैज्ञानिकों का कहना है कि इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है, क्योंकि इस उल्कापिंड के पृथ्वी से टकराने की कोई उम्मीद नहीं है। इससे पहले 21 मई को भी 1.5 किलोमीटर लंबा उल्कापिंड पृथ्वी की कक्षा से काफी करीब होकर गुजरा था। वहीं साल 2024 में भी एक उल्कापिंड के पृथ्वी से टकराने की बात कही जा रही है। फिलहाल उल्कापिंड पृथ्वी के करीब आ रहा है, उससे पृथ्वी को कोई भी खतरा नहीं है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.